तो 24 के चुनावी महासमर में इंडिया वर्सेज NDA, इंडिया बनाम NDA. एन NDA को 25 साल हो गए आज, और 14-15 वर्ष पुराना upa आज एक नए नाम के साथ, एक नए रूप स्वरूप के साथ सामने आया इंडिया। बेंगलुरु में विपक्षी दलों की बैठक के बाद ये नाम देश के सामने आया है। इसका विस्तृत नाम क्या है वो तो शायद देश के आम लोगों तक मुश्किल है पहुंचना, और पहुंच भी जाए तो याद रखना मुश्किल है। चुनाव में चलेगा India, India versus NDA. Mamata Banerjee ने आज कहा भी कि इंडिया को कोई हरा सकता है क्या? अब ये वाला इंडिया के वो वाला इंडिया, ये जनता तय करेगी। भारतीय जनता पार्टी ने भी आज दिल्ली में बड़ा जलसा किया NDA के 25 वर्ष होने पर, 25 वर्ष मतलब चौथाई शताब्दी। और बेंगलुरु में विपक्ष ने, विपक्ष का मूल स्वर ये कि देश में लोकतंत्र खतरे में है, अभिव्यक्ति की आज़ादी खतरे में है, भाईचारा खतरे में है, किसान परेशान है, मजदूर परेशान है, नौजवान परेशान है, महिला परेशान है, दलित परेशान है, आदिवासी परेशान है, आदि आदि आदि। NDA की तरफ से टोन सेट की खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। मैदान में मोदी उतरे और उन्होंने कहा कि एक चेहरे पे कई चेहरे लगा लेते हैं लोग, और यहां से बात शुरू की और उन्होंने कहा कि of the family, for the family, by the family, सब कुछ परिवारवाद, देश कहीं नहीं। और प्रधानमंत्री ने विपक्ष के इस महाजुटान को कट्टर भ्रष्टाचारियों का सम्मेलन करार दिया। कहा देश कह रहा है ये कट्टर भ्रष्टाचारियों का सम्मेलन है। दो गठबंधन पहले भी लड़े हैं, कोई नया प्रयोग नहीं, बस नाम में थोड़ा रोचकता इस बार ज्यादा है। upa के मुकाबले इंडिया में रोचकता ज्यादा है। चक दे इंडिया, जीतेगा भाई जीतेगा, इंडिया जीतेगा, जो तुकबंदी है, नारा है चुनाव में, वो बेहतर हो जाएगा upa के मुकाबले, क्योंकि upa में नारा नहीं बनता था, तुकबंदी नहीं बनती थी। ये अपीलिंग नाम है। अब इस नाम पर वाद विवाद होगा कि नहीं होगा, क्या स्थिति बनेगी, वो तो बात की बात है। लेकिन नारा अच्छा बनेगा और चुनाव में नाम को लेके रोचकता बनी रहेगी। लेकिन सारी चीजें आकर कहां टिकेंगी? वो टिकेंगी कि nda और india अलग है। मूल बात आकर टिकेगी वोट की, मोदी और मोदी के सामने कौन। मूल बात इस पर आकर टिकेगी। क्या मोदी के सामने कोई चेहरा होगा? अभी बेंगलुरु की बैठक से ऐसा कुछ भी संकेत नहीं आया। ग्यारह लोगों की एक कमेटी बनी है, वो तय करेगी आगे का कोर्स ऑफ एक्शन। दिल्ली में एक सचिवालय बनेगा इस नए विपक्षी दलों के गठबंधन का, और अगली बैठक मुंबई में होगी। कुल जमा अभी इतनी तस्वीर सामने है, लेकिन चुनाव सामूहिक नेतृत्व में होगा, ये मानकर चलिए। हालांकि कांग्रेस ने खुद को पीछे किया है। खड़गे जी ने कई बार आज कहा बेंगलोर में कि हम पद के लिए नहीं हैं, हम प्रधानमंत्री पद की दावेदारी नहीं कर रहे, हम सत्ता के लिए नहीं, हम तो देश बचाने के लिए लड़ रहे हैं। हालांकि कहने की बात होती है, कोई भी राजनीतिक दल जो चुनाव आयोग में अपने को रजिस्टर्ड कराता है वो सत्ता के लिए ही कराता है मित्र, नहीं तो फिर एनजीओ नहीं खोल ले, समाज सेवा करने के लिए तो किसी की जरूरत ही नहीं पार्टी की। खैर, कांग्रेस ने कहा कि हम प्रधानमंत्री पद की दावेदारी नहीं कर रहे। ये एक बड़ा ऐलान है कांग्रेस की तरफ से। अभी तक माना जाता था कि कांग्रेस ऐसे किसी विपक्षी गठबंधन में हिस्सेदारी नहीं करेगी जिसमें प्रधानमंत्री पद की कुर्सी उसके लिए आरक्षित नहीं रखी जाए। कांग्रेस ने उससे अपने को पीछे खींचा है, लेकिन अभी भी पेच बहुत सारे हैं। इसलिए शायद बेहतर होगा विपक्षी दलों के लिए कि वो साझी लड़ाई पर चले, सामूहिक नेतृत्व के तौर पर चुनाव लड़ें। और अगर फिर कभी वैसी कोई स्थिति चुनाव के बाद बने की जरूरत पड़ेगी तो चुन लिया जाएगा नेता, नहीं तो कम से कम गठबंधन बचा रहे, क्योंकि एक नाम आपने जहां लिया वहीं गठबंधन की दीवारें हिलने की स्थिति बन जाएगी। भाजपा के लिए यही बढ़त का पॉइंट है और india के लिए यही कमजोरी का पॉइंट है। india मतलब जो नया गठबंधन विपक्ष का बना। प्रधानमंत्री ने कहा कि लेवल कुछ है, माल कुछ है। खड़गे साहब कह रहे हमारा लेवल भी एक है, माल भी एक है। अब लड़ाई यहां से शुरू होती है। एक बेंगलोर डिक्लेरेशन मान लीजिए और एक न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन, एक nda का और एक india का। upa विसर्जित हुआ और उसकी जगह एक नया फॉर्मेशन, एक नया नाम इंडिया। और ममता जी ने उसकी टोन सेट की, उन्होंने कहा कि इंडिया से कोई जीत सकता है क्या। अब ये अलंकारिक भाषा है, ये अलंकारिक भाषा भारत के आम आदमी तक कहाँ तक पहुंचेगी, कैसे पहुंचेगी, वो तो अलग का विषय है। लेकिन प्रधानमंत्री ने एक सुबह टोन सेट की और उन्होंने कहा कि घोर जातिवादी, परिवारवादी, भ्रष्टाचारी लोगों का जुटान, उनका सम्मेलन। इन दो नैरेटिव्स के बीच में आज से 2024 के महासमर के लिए एक नई लड़ाई शुरू होती है। इसको कैसे देखते हैं? थोड़े दागी इधर भी, थोड़े दागी इधर भी, ये हो सकता है किस, किस, किसी तरफ 100 ग्राम ज़्यादा वजन के दागी हो, किसी तरफ 100 ग्राम कम वजन के दागी, लेकिन दागी दागी सभी खेल रहे हैं। खैर वो तो कोई नहीं, लेकिन मेरी समझ ये कहती है कि 24 का चुनाव यूपीए और NDA जब था तब भी देश में एटा में, इटावा में, फर्रुखाबाद में, बक्सर में, खगड़िया में, मुजफ्फरपुर में कोई यूपीए NDA नहीं जानता था। वोट होता है भाजपा पर, कांग्रेस पर, समाजवादी पर, बसपा पर, तृणमूल पर, जदयू पर, राजद पर। ठीक, ये अलायंस के तो एक आध सौ लीफ वाले एक आध लेटर हेड छपा लिए जाते हैं और एक मोहर बनवा ली जाती है। इस, इसकी कोई लीगल सेंक्टिटी नहीं है, कोई इसका कोई बहुत स्ट्रक्चर्ड मामला नहीं होता है, ना NDA का रहा ना इसका। साल में कभी बैठक कर लो, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दो, उतना ही तक रहता है। मूल पार्टी लड़ती है, उसी के सिंबल पर चुनाव लड़ा जाता है। खैर, अब ये पार्टियां कांग्रेस के चेहरे पर वोट मांगेगी, कांग्रेस अपने चेहरे पर वोट मांगेगी अपने सिंबल पर, समाजवादी अपने सिंबल पर मांगेंगे। ये 77 जैसा प्रयोग नहीं है कि सारी पार्टियां आई और मर्ज हो गई और एक चुनाव चिन्ह तय हो गया। ये वैसे प्रयोग है जैसा पहले भारत में हो चुका <clears throat> वाजपेयी जी के समय में और सोनिया जी की लीडरशिप में यूपीए वर्सेस NDA. खैर, विकास श्रीवास्तव जी आपके पास आऊंगा सबसे पहले, चूंकि आज का जो डेवलपमेंट है उसमें कांग्रेस की बड़ी भूमिका है। आ, इंडिया, चकदे इंडिया से लेके और ममता बनर्जी का स्लोगन कि भाई इंडिया से कौन जीत सकता है, कोई जीत सकता है क्या, यहां तक मामला पहुंचा। और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि ये घोर परिवारवादी, जातिवादी और भ्रष्ट ताकतों का समूह है। कांग्रेस को कैसे लगता है कि यूपीए को हम इंडिया नाम दे दें तो परिस्थितियां बेहतर हो जाएंगी, ऐसा क्यों लगता है? गिले शिकवे भुला के आओ भैया साथ चलें, ठीक है ना? चलोगे भी कि ऐसे ही मतलब दिल्ली बंगलोर मुंबई कर, पटना बंगलोर मुंबई करते रहोगे, या जमीन पर? क्योंकि अभी तो कसौटी बाकी है। पहली कसौटी तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में सामने ही आएगी। तकी साहब, दिल मिल गया पेच यही है मित्र। अब दिल नहीं मिला तो इंडिया नाम रखो चाहे हॉलैंड रखो, उससे क्या फ़र्क पड़ता है? नहीं, मैंने सब नेताओं को सुना बेंगलुरु से, सबने कहा कि देश को बचा रहने के लिए लड़ रहे हैं हम लोग और हमें कुर्सी से कोई लेना देना नहीं। सब बीतरागी समाज के, बैरागी समाज के नेता लग रहे थे बंगलौर में आज, कि लग रहा था बीतरागी हैं, बैरागी हैं, कुंभ में बिल्कुल लगोट बाँध के आए हैं। बोले भाई साहब हमको तो दुनियादारी से क्या लेने देना। बोले किस लिए आए हो यहाँ राजनीति करने? बोले देश बचा रहे। 24 में एक परसेंट मान लें, आपसे के लिए प्रश्न पूछ रहा हूँ ताकि आप नाराज ना हो, एक परसेंट मान लें कि आपका अलायंस नहीं जीता तो देश खत्म मान लिया जाएगा, क्योंकि सारे लोग देश बचाने के लिए लड़ रहे हैं।
देखिए 2024 का चुनाव मैंने
तो क्या हम ये मान लें कि 5000 वर्ष का भारत खत्म हो गया? बोले क्यों? बोले बंगलौर वाले जीते नहीं इसलिए। ऐसा माना जाएगा क्या? लेकिन ऐसी बात ज़्यादा जोश न बोला करो, केजरीवाल जी सुन लेंगे नाराज़ होंगे। मान ले कल को कोई कह दे कि आम आदमी पार्टी में केजरीवाल का वन मैन शो है, सपा में akhilesh yadav का वन मैन शो है, कांग्रेस में राहुल गांधी, इंदिरा गांधी, सोनिया गांधी, गांधी परिवार बन, तो वो लोग नाराज़ होंगे। इसलिए अपनी भी नौकरी देख के चलो भैया, मैं सब सब दोस्त लोगों इसलिए कहता हूँ, हमको मालूम है नेता कितना टची होता है, वो नाराज़ हो जाएँगे तो आपकी नौकरी में खतरा आ जाएगा। भाई आपके यहाँ सिसोदिया गए तो गए, सत्येंद्र गए तो गए, खैर छोड़ो, अभी आएँगे। अरे रुको भाई, अभी चुनाव में बहुत टाइम है, अभी तो रुको, काय को रुको। ए, मनोज जी, ए, सारे दलों ने कहा कि हमारा लक्ष्य सत्ता नहीं, ठीक। और मैं आज तक ये नहीं समझ पाया पैंतीस साल में जो भी आदमी, जो भी पार्टी चुनाव आयोग में रजिस्टर्ड होती है, है वो चुनाव के लिए ही होती है, जीत के जीत सीधे जीत पाए तो, दाएँ से जीते तो, बाएँ से जीते तो, कहीं से भी सीधा रूट नहीं मिले, बाईपास से मिले, कहीं कुछ सत्ता में हिस्सेदारी मिले, इसी के लिए ना राजनीति हो रही है। और बोल सब ये रहे हैं कि ना ना राजनीति नहीं, हम तो देश बचाने आए हैं। क्या देश इतनी छोटी चीज हो गई कि वो आप लोगों के बचाए बचेगा? एक प्रश्न। और दूसरा, अगर जो चौदह में जनादेश आया, जो उन्नीस में आया, वही चौबीस में आया अगर, तो क्या हम ये मान लेंगे कि पाँच हजार वर्ष का भारत खत्म हो गया? जिन जिन लोगों को सवाल से डर लगता वो राजनीति से संन्यास ले ले। राजनीति कायरों के लिए नहीं, राजनीति डरपोकों के लिए नहीं।
अरे मैं आपके डर की बात कर रहा हूँ।
संन्यास लीजिए, संन्यास लीजिए और जाइए ऋषिकेश में करतनिया घाट, नहीं ऋषिकेश नहीं जाओ, करतनिया घाट जाओ, वहाँ कुटी बनाओ, ठीक है ना?
हूँ। ना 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 मैं आपके डर की बात कर रहा हूँ।
ये ज्ञान नहीं हमको बांटो सब लोग मिलके, अपना अपना देखो भैया, ठीक ना?
आपको डर है।
रुकना होगा, रुकना होगा। राघवेंद्र सिंह, NDA vs INDIA, ठीक। प्रधानमंत्री ने आज टोन सेट करने की कोशिश की, उनने कहा ये जितने हैं ये सब भ्रष्ट हैं और सब परिवारवादी हैं। अभी मनीष गुप्ता जी कह रहे थे और ठीक बात कह रहे थे कि अजीत पवार से लेके और वो कौन है उनके साथ जो आया है एक मंत्री बना है, वो सारे लोग कई हजार करोड़ के घोटालों में नामित रहे। क्या तो भ्रष्टाचार इधर वाला, भ्रष्टाचार उधर वाला, जनता तो बड़ा कंफ्यूज हो जाएगी। एक मसला। दूसरा मसला ये कि आपने कहा जो विपक्ष कह रहा है उसका मूल तर्क ये है, यहां तो नहीं कहा लेकिन पहले कह रहा है कि यहां के प्रवक्ताओं को हो सकता है मेरे बोलने के बाद याद आएगा कि भाई आपने कहा कि ये सब मजमा जोड़ रहे हैं, हम अकेले चलेंगे। क्या? चूंकि हम शेर दिल हैं, ठीक। अब वो कह रहे कि ये तो अड़तीस ले आए, छोटे बड़े सब बुला लिए, बोले आ जाओ आ जाओ। तो वो पोजीशन क्यों बदली? जब शेर थे तो अकेले चलते, फिर ठीक है जो होगा था देखा जाता। नहीं, आज मूल प्रश्न ये है कि इंडिया वर्सेज NDA, ठीक। आज मूल प्रश्न ये कहानी तो रोज ही होती है, कभी भी कर लेंगे कि ओम प्रकाश सिंह के लड़के का क्या नाम है और आप मुलायम सिंह के लड़के का क्या नाम है, इसमें क्या बहस में करना।
हाँ नहीं नहीं ठीक है सर मैं पूछा तो मैं बता
सभी जान रहे हैं कि मुलायम सिंह के बाद अखिलेश, अखिलेश के बाद उनका बेटा ही चले गई, कांग्रेस में भी वही चल रहा है, चले गई, ठीक है, काय को बहस में पड़ना। एक विषय ये भी हो सकता है कि भाई उनने सोचा हो कि जब जीतने लायक माहौल बनेगा, दो चार चरण का चुनाव हो चुका होगा आधे से ऊपर, तब लगेगा कि जीतने की कोई संभावना बन रही तो नेता भी ढूंढ लेंगे। जब संभावना नहीं तो काय को लट्ठम लट्ठा कराओ, अभी जो माहौल बन रहा वो भी उससे भी जाए। अभी नेता घोषित कर दो, आ, ममता अलग, नीतीश अलग, akhilesh yadav अलग, अरविंद केजरीवाल अलग, जहाज पकड़ेंगे दिल्ली का। ऐसा भी हो सकता है। मैं ये बड़े प्रैक्टिकल बात है भाई।
नहीं अमिताभ जी
जब अभी कुछ या तो माहौल बन गया हो, ठीक, रुकिए राघवन जी, रुकिए रुकिए।
नहीं फिर हमारे देश की जनता जानना चाहती है अमिताभ जी। अरे अमिताभ जी नेता तय है।
मनीष कुमार जी, मनीष कुमार, एक मसला बड़ा खड़ा होता है, मैं इस बात के हमेशा खिलाफ रहता हूं कि
अरे मनीष जी तय तो होने दीजिए आपकी
ठीक है राघवन जी, ठीक है, रुक जाओ भाई, कि कोई भी पार्टी हो, कोई भी गठबंधन हो, कोई भी नेता हो, क्या उसको चुनाव में ऐसा सिक्का नहीं उछालना चाहिए जिससे लगे कि अगर ये परिणाम आया तो देश बचेगा, ये परिणाम नहीं आया तो देश चला जाएगा। यानी कितने नेता आए चले गए, कितने गठबंधन आए चले गए, कितने दल और चुनाव आए और चले गए, भारत कहीं नहीं गया।
नहीं, जब चुनाव नहीं होते थे तब भी भारत था, जब लोकतंत्र नहीं था, राजतंत्र था, तब भी भारत था, चुनाव हुए तब भी भारत है, नेहरू जी आए और चले गए तब भी भारत रहा, इंदिरा जी आई और चली गई तब भी भारत रहा। ये मैंने आज बेंगलोर में सबको सुना, सबका कोर इशू, मूल बात यही थी कि भारत को बचाने के लिए हम लोग मैदान में आए हैं। मैं ये समझ नहीं पा रहा कि अगर आपने ऐसी शर्त रख दी, अगर भारत मतलब आप जीते तो भारत बचा, और मान लीजिए संयोग से आप नहीं जीते तो क्या अर्थ निकालेंगे, भारत खत्म। एक दौर था, कांग्रेस के अध्यक्ष थे डी के बरुआ, देवकांत बरुआ, उन्होंने कांग्रेस के राष्ट्रीय सम्मेलन के मंच से इंदिरा जी की उपस्थिति में कहा कि इंदिरा ही भारत और भारत ही India, India is India, India, India is Indira. ठीक, हम इसको संशोधित करते हैं, opposition is India, India is opposition. क्या ऐसा माना जाए? ये Indira is India, India is Indira का अपग्रेडेड वर्जन है, या इंडिया समथिंग डिफरेंट चीज है, पार्टियाँ अलग चीज है, चुनाव अलग चीज है?
देखिए
क्योंकि जो लोग वोट नहीं भी देते वो भी भारत हैं और वो भी भारत का भविष्य है, भारत का मुकद्दर है।
देखिए प्रताप जी जिस
नहीं, और जो किसी पार्टी को वोट देते, एक्स को नहीं वाई को देते, वो भी देश में उतने ही अच्छे हैं।
बिल्कुल आप
ईडी सीबीआई का मसला है, पुलिस का मसला है, थाने कचहरी का मसला है कि देश का, दोनों चीजें अलग हैं।
से तो पैसा आया कलेक्शन बात है। तो महँगाई कम होती रेलवे किराया कम होता।
मसला मनीष सिसोदिया की जमानत का है, एक मिनट रुको भाई, मसला मनीष सिसोदिया की जमानत का है कि देश का है? मनीष की जमानत और देश एक नहीं हो सकता, सत्येंद्र जैन की रिहाई और देश एक नहीं हो सकता, ये जान लीजिए। ये अंतर हमेशा रहेगा और ये मान कर चलिए, कोई व्यक्ति इतना बड़ा नहीं हो सकता। खैर, विकास श्रीवास्तव जी, कांग्रेस पार्टी ने आज एक बड़ा स्ट्रेटेजिक मूव जो मुझे लगा कि स्ट्रेटेजिक मूव है वो ये कि उसने प्राइम मिनिस्टरशिप के लिए कैटेगरिकली अपने को पीछे कर लिया कि भाई हम प्राइम मिनिस्टरशिप की रेस में नहीं है। खड़गे जी ने कहा कि कांग्रेस प्रधानमंत्री पद की दौड़ से बाहर है, उसमें नहीं है। क्या ये इसलिए कि ताकि विपक्ष एक साथ बना रहे चुनाव तक? आप टीवी पर बोलते हुए ये कहते हो कि हमको बोलने नहीं दिया जा रहा, ये गजब बात है। खाना खाते हुए कोई ये कहे कि हमको खाना नहीं दिया जा रहा, ये ऐसी तो उलटवासी मैंने भारत में देखी हो, कहीं देखी नहीं। अधीर रंजन चौधरी पार्लियामेंट में धुआंधार बोलते हुए ये कह रहे कि हमको बोलने नहीं दिया जा रहा। अरे और कैसे बोलोगे भैया? बेंगलुरु में बोले, देश भर ने चलाया, देखा ना, और फिर कह रहे हो। और एक बात कह दूँ, विकास जी को याद हो कि नहीं हो, आ, बताया गया कि देश में आपातकाल लगा दिया गया है। अच्छा जी, आपातकाल में कांग्रेस से जुड़ा उसकी विचारधारा, इंदिरा गांधी की विचारधारा के खिलाफत करने वाला कोई हाथ का लिखा पर्चा भी अगर जेब में बरामद हो जाए तो मीसा में अंदर हो जाता था आदमी, पता है ना? आप तो टीवी बोल रहे हो ना, सब बोल रहे हो ना, फिर ये गोल गोल बातें नहीं करो।
हमको बोलने नहीं दिया जा रहा। ये बात अगर मैं कहूँ बोलते हुए तो ये हास्यास्पद है ना। मैं बोल रहा हूँ यार, लोग देख रहे हैं कि मैं बोल रहा हूँ। ये ये कैसी बात कर रहा हूँ? अरविंद केजरीवाल बाइट दे रहे हैं, सब सुन रहे हैं, अब वो करे हमको बोलने नहीं। अब क्या कितना बोलोगे, अटारी चढ़ के बोलो भैया। अब तो यही बचा कि लाल किले से बोलना बोलने नहीं दिया जा रहा, तो लाल किले से तो तभी बोल पाओगे जब प्रधानमंत्री हो जाओगे। अगर ये नाराजगी है कि हमको लाल किले से क्यों नहीं बोलने दिया गया, तो लाल किले से तो भैया प्रधानमंत्री बनने के बाद ही बोल पाओगे। बाकी टीवी पे बोल रहे हो, अपने घर में बोल रहे हो, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हो, Twitter पे बोल रहे हो, सड़क पे बोल रहे हो, पार्टी ऑफिस में बोल रहे हो, सब जगह बोली बोल रहे हो। नहीं विकास बाबू, इसमें गलत राय रखती हो तो बता देना कि नहीं नहीं भैया आपने गलत बोला, एक परसेंट गलत हो, सब जगह बोल रहे।
नहीं, आपके चैनल की आवाज़ आपको पता जब राहुल गांधी का माइक बंद किया गया था आपका चैनल वहाँ पर नहीं था।
मनीष बाबू, सब अगर मैं ये कहूं कि मुझे खाना नहीं दिया जा रहा खाना खाते हुए, तो लोग ये कहेंगे यार खाना तो हटा देते सामने से, तभी ये झूठ बोलते।
आपको तो खबर नहीं पता है। एक
नहीं नहीं नहीं, जातिगत जनगणना की मांग आज इंडिया ने की है अपने छह संकल्पों में। राघवेंद्र जी, जो नया अलायंस बना है विपक्ष का 26 दलों का, उसने अपना जो डिक्लेरेशन, बेंगलुरु डिक्लेरेशन जारी किया है, उसमें एक छह में से एक प्रमुख मांग है देश में जाति आधारित जनगणना कराई जाए। भारतीय जनता पार्टी इसको कैसे रिस्पॉन्ड करेगी? जाति आधारित जनगणना, मनोज आप ही के पास आ रहा हूं, पर मनोज यादव के पास जाने से पहले मैं एक तथ्य जरूर सामने रख दूं, क्योंकि क्या है कि हर राजनीतिक पार्टी आधा दिखाती है, आधे पे पर्दा डाल देती है, वहीं से मसला खराब होता है। आ, मुझे याद है, मैं उन दोनों पार्लियामेंट कवर करता था एक पत्रकार के नाते। आ, कांग्रेस की सरकार थी मनमोहन सिंह की, लालू यादव, मुलायम सिंह यादव लगातार इस बात की पैरवी कर रहे थे कि जाति आधारित जनगणना कराओ। कांग्रेस दुविधा में फंसी थी, ठीक, कुछ नेता कह रहे थे हाँ ठीक है, कुछ कह रहे थे नहीं नहीं कराना। 45 साल कांग्रेस ने इस देश पर अखंड राज किया, गांव प्रधान से लेकर प्रधानमंत्री तक सब कांग्रेस का रहा। जातिगत जनगणना करा के क्यों नहीं दे दिया? लालू यादव, मुलायम सिंह यादव को ये मांग करने के लिए हंगामा करने की जरूरत ही नहीं पड़ती। तब क्या कहा था चिदंबरम ने? मैं उनके शब्द उद्धृत नहीं करना चाहता। क्या कहा था दिग्विजय सिंह ने? और फिर आंकड़े क्यों नहीं जारी कर दिए? बोले जी करा लिए लेकिन आंकड़े जारी नहीं करेंगे।
आपने जो सवाल
इसलिए कांग्रेस को यह हक नहीं।
चाहता हूँ।
यह बात मुलायम सिंह की पार्टी का है, समझ में आता है कि मुलायम सिंह ने हाउस में कहा, लालू यादव ने कहा, दो लोग मुझे याद हैं, ठीक, कांग्रेस उसके पक्ष में नहीं थी।
नहीं नहीं, मैं सवाल का जवाब देना चाहता हूँ।
खैर मनोज यादव जी, 2024 के चुनाव में जातिगत जनगणना एक बड़ा मुद्दा बनेगी, आपको ऐसा लगता है?
अरे आकाश जी, तो मेरी आवाज़ तो सुनिए।
चौदह में भारतीय जनता पार्टी को, नरेंद्र मोदी को विजयी बनाया इसी भारत की जनता ने। ठीक, भाजपा अपनी या सपा अपना वोट खुद तो डाल नहीं लेगी कि सर मुख्यमंत्री हो जाए, प्रधानमंत्री हो जाए। पाँच साल की सरकार के बाद जिसको कांग्रेस कह रही है कि देश को तोड़ दिया, देश को बर्बाद कर दिया, उसके बाद वोट में गया देश पाँच साल सरकार के बाद। 303 सीट जीत कर आए, आप कितनी जीत कर आए? लोकतंत्र में तो ये पैमाना इतना ही है ना, आपके भाषण से तो पैमाना तय नहीं होगा, ना Twitter से पैमाना तय होगा। इस देश के लोगों ने वोट दिया ना कि कोई मैं जापान से वोट आया था कि पाकिस्तान से आया था कि हॉलैंड से आया था कि पोलैंड से आया था। गजब बात करते हो यार। इसी देश ने वोट दिया। जिस वोट से अखिलेश मुख्यमंत्री बने, जिस वोट से मुलायम सिंह उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री बने, उसी वोट से मुलायम नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री हैं। ये हिपोक्रेसी मैं नहीं कर सकता। अखिलेश बने 2012 में मुख्यमंत्री, बोले यह काम अच्छा है, ये पवित्र वोट है। बोले योगी आदित्यनाथ सत्रह बने, बोले ये डुप्लीकेट वोट है। बोले बाईस में वो फिर बने, बोले ये फर्जी वोट है। गजब करते यार, ये नहीं करो, कुछ तो ईमानदारी रखो कम से कम सार्वजनिक जीवन में। खैर राघवेंद्र सिंह जी, एक बड़ा मसला मुझे जो समझ में आता है, जाति आधारित जनगणना, विपक्षी अलायंस ने आज उसको अपने पहले वक्तव्य में शामिल किया है, जो उसने फर्स्ट डिक्लेरेशन जारी किया आज उस छह पॉइंट का, छह बिंदुओं का, उसमें उसने इस बात को रखा है। तो स्वाभाविक है वो, इसलिए ये लगता है कि विपक्ष के रणनीति का एक प्रमुख मुद्दा कास्ट सेंसस भी होगा। भारतीय जनता पार्टी कैसे रिस्पॉन्ड करेगी इसको? एक बड़ा विकास अभी रुक जाओ भाई, एक बड़ा व्यवहारिक मसला है। बार बार राजनीतिक लोग अपनी सुविधा से घड़ी का पेंडुलम दाएं बाएं खिसकाने की कोशिश करते हैं, लेकिन मेरी कोशिश ये होती है कि खूंटा एक ही जगह रहे, खूंटा लेके कोई नहीं भागने पाता। कम से कम मेरी बहस में मैं ऐसी स्थिति कभी नहीं आने दी कि कोई खूंटा लेके भाग जाए। एक बुनियादी सवाल खड़ा करता हूं देश की ने अभी उसको थोड़ा और शार्प कर लूं सवाल को, इसलिए जनता की समझ बेहतरी से आ जाए ताकि हमेशा के लिए बात स्थापित हो जाए। चौदह में लोकसभा हुआ, ठीक, उत्तर प्रदेश में, सत्रह में विधानसभा हुआ, उन्नीस में फिर लोकसभा हुआ, बाईस में फिर विधानसभा हुआ, और इस दौरान दो बार पंचायत और दो बार स्थानीय निकाय के चुनाव हुए। इस वो भी छोटे चुनाव इसलिए नहीं क्योंकि स्थानीय निकाय का चुनाव में साढ़े चार करोड़ वोटर होता है उत्तर प्रदेश में। कितना? साढ़े चार करोड़, जितना बंगाल में कुल वोटर नहीं। ठीक, आप समझिए बात को। तो यानी चौदह से अब तक छह बार देश के सबसे बड़े सूबे ने मैंडेट दिया। क्या? छह बार।
बिल्कुल।
तो जो लोग कह रहे हैं कि देश बर्बाद हो गया, प्रदेश बर्बाद हो गया, तबाही हो गई, गुड़गोबर हो गया, हाहाकार मच गया, सब तरफ़ मुर्दनी छा गई, तो जो वोट देने वाले लोग हैं, एक बार गलती से बटन दबा दिया, दूसरी बार छह दफे तो कोई गलती नहीं करता। फिर जो लोग ये कह रहे हैं और जो कह रहे हैं कि हम वॉच डॉग हैं, हम आज आ, आ, लड़ रहे हैं जनता के लिए, तो जनता ने उनके प्रति प्यार क्यों नहीं दिखाया? छह बार वोट दिया उत्तर प्रदेश की जनता ने, चौदह से तेईस तक। मनोज जी ठीक है, आप पूछ रहे हैं ना प्रश्न, दिखे पूछ तो रहे हैं और पूछ के स्वतंत्र घूम रहे हैं, सुविधा से घूम रहे हैं, सुरक्षित है।
जवाबदेही अमिताभ जी। नहीं बता रहा हूँ अमिताभ जी बहुत सरल है। जवाबदेही नहीं है इस वक्त मौजूदा सरकार की।
इसका मतलब है कि देश में अभिव्यक्ति की आजादी कायम है।
अगर जवाबदेही होती ना अगर मीडिया के तीखे सवाल होते ना जिस तरह यूपीए से आपने तीखे सवाल पूछे
अगर मोहम्मद तकी, विकास श्रीवास्तव, मनोज यादव प्रश्न पूछ के सुरक्षित हैं, अच्छे से हैं, प्रसन्न हैं, तो इसका मतलब देश हमारा लोकतांत्रिक है और उसमें अभिव्यक्ति की आजादी है, वरना सवाल तो नहीं पूछ सकते ना। ये ये मसला मोहम्मद तकी ठीक बात है ना। ये बड़ी अभद्र बात है और लोकतंत्र के मूल तत्व के को निषेध करने वाली बात है कि हम जीते तो जीत पवित्र और हम अगर हार गए तो जीत फर्जी, जीत अपवित्र। ये बोलने वाले लोग देश के मूल भाव के विरुद्ध हैं और ऐसे लोगों को जनतांत्रिक प्रणाली से उनका बहिष्कार होना चाहिए, वो किसी पार्टी के नेता हो। जो ये मानते केवल हम जीतेंगे तभी लोकतंत्र जीतेगा, ऐसी सोच रखने वाले लोग ठीक नहीं, उनका देश में निषेध होना चाहिए। जिस वोट से अरविंद केजरीवाल दिल्ली में जीतते हैं, भगवंत मान पंजाब में जीतते हैं, उस वोट से उत्तर प्रदेश में योगी जीतते तो मोहम्मद तकी का ये ये मामला ठीक नहीं, तो इनकी बात फर्जी, इसका मतलब ये लोकतंत्र के मूल भाव के विरुद्ध व्यक्ति हैं, इसलिए इनका भी बहिष्कार फिर करना होगा। मसला तो यही ना। और एक बात मैं कहता हूं, छह बार मैंने उत्तर प्रदेश का उदाहरण इसीलिए दिया, 2009 में अगर मैं सही याद कर रहा हूं, कांग्रेस अपने 20-22 विधायक सांसद शायद जीते थे उस वक्त। कल्याण सिंह वाला एपिसोड हुआ था, कल्याण सिंह मुलायम सिंह एक उसमें आ गए थे, तो उससे मुलायम सिंह को नुकसान हुआ, उसके चलते कांग्रेस को फायदा हुआ लोकसभा में। वहाँ से चलते चलते कहां आ गई, राहुल गांधी चुनाव हार गए। क्या अब बताइए, ये दूसरे का दोष है? समाजवादी पार्टी को तीन सीट बची लोकसभा में, ये दूसरे का दोष है भैया। आप आजमगढ़ में धर्मेंद्र यादव को नहीं जिता पाए, ये दूसरे का दोष होगा। ममता बनर्जी बनिए ना, दो बार जीत के आइए। ममता बनर्जी नहीं लड़ रही चुनाव, लड़ रही है ना।
आप पराजित हो जाएँ तो ये मत मानिए कि पराजित हो गए, थेतरे ही करिए दाएँ बाएँ। ममता बनर्जी कैसे जीत गई? इसी व्यवस्था में ममता बनर्जी राजनीति कर रही है कि नहीं कर रही है? और ताकत के साथ कर रही है, दोबारा जीत के आई। फिर स्टालिन कैसे जीते? तमिलनाडु देश से बाहर है, ये नहीं चलेगा। कड़वा कड़वा थू और मीठा मीठा गप ये नहीं चलेगा। खैर, मुझे एक बात और समझनी है कि इंडिया का जो उसका शॉर्ट फॉर्म है अलायंस का, ये शॉर्ट फॉर्म कुछ रोचकता भी पैदा करेगा, कुछ विचित्रताएँ भी पैदा करेगा चुनाव में। अब राहुल जी लंदन जाएँ मान लीजिए, तो वो क्या बोलेंगे कि इंडिया में डेमोक्रेसी नहीं है, तो कंफ्यूजन होगा, कौन सी इंडिया की बात कर रहे हैं। नहीं, राहुल जी मान लीजिए अमेरिका जाएँ और वहाँ बोले कि हिंदुस्तान में, अरे इंडिया में विपक्ष की आवाज दबाई जा रही है, नेताओं को परेशान किया जा रहा है, तो फिर कंफ्यूजन होगा। लोग पूछेंगे कि which India, you mean country और अलायंस। ये थोड़ा घोर माठा रहेगा और सामान्य व्यक्ति के लिए थोड़ा कंफ्यूजिंग रहेगा। लेकिन मेरे, मैं हमेशा मानता हूं कि ये ब्रॉडर अलायंसेस जो होते हैं ये बहुत इंपैक्टफुल नहीं होते। शरद पवार की पार्टी के नाम का अर्थ है Rashtrawadi Congress party, nationalist Congress party, NCP. क्या सारे राष्ट्रवादियों ने उनको वोट दिया? नहीं, उनका तो घर ही बट गया, जो कुछ था भी वो लेके भतीजा भाग गया क्या। अब वो भी, मैं तो कांग्रेस खड़गे साहब की मेहनत से प्रभावित होकर कह रहा हूं कि शरद पवार टिके। हालाँकि लक्षण ठीक नहीं है, कब बरसात हो जाए पता नहीं, क्या कब बरसात हो जाए पता नहीं, कब पवार साहब किधर चले जाए ये पवार साहब भी नहीं जानते। क्या पिछले तीन दिन में छह बार अजीत पवार अपने चाचा से मिल चुके हैं। इतना तो बचपने में नहीं चाचा के साथ रहे जितना आप मिल लिए। अब क्या मिल लिए, मौसम पूछने तो नहीं गए होंगे, ये तो नहीं कहेंगे चाचा खाना खाया कि नहीं, वो तो व्हाट्सएप पे पूछ लेते नहीं। और इतने बड़े भी हो गए हैं और चाचा भी बिल्कुल अब तो उम्र के चौथे चरण में, ऐसा नहीं कि चाचा की याद आ रही है, छोटे बच्चे तो है ना कि कमरे में भागा है, बोले चाचा कहाँ है, क्या व्यस्त भी रहते अजीत बाप, अजीत दादा। फिर मैं फिर कहता हूँ जनता दल यूनाइटेड पर भी आपको नजर रखनी होगी। ये 26 की 26 टिके, ये मेरी शुभकामनाएँ हैं, क्योंकि लोकतंत्र में विपक्ष का कुनबा भी ठीक रहना चाहिए, दुरुस्त रहना चाहिए। और अब की कोई ऐसा घल्लूघारा हो गया महाराष्ट्र जैसा तो बड़ी बदनामी होगी, जान लीजिए। क्या फिर उस बदनामी का मामला फिर लंबा हो जाएगा भाई। लेकिन लक्षण ठीक नहीं लग रहा, ये भी मैं फिर अपनी ज़िम्मेदारी से कह रहा हूँ। तो इस एक और महत्वपूर्ण बात जो मुझे लगती है वो ये कि देश को बचाने के लिए हम आए, ये भाव भी अहंकार पैदा करता है। कोई माई का लाल इतना बड़ा आदमी नेता नहीं, कोई दल इतना बड़ा नहीं हो सकता जो जो कहे कि मैं हिंदुस्तान बचाने आया हूँ। आप क्या हैं? आपसे पहले से हिंदुस्तान चल रहा, आपके बाद भी चलता रहेगा दोस्त। इस गलतफहमी को मत पालिए। अरविंद केजरीवाल दिल्ली में मुख्यमंत्री नहीं थे तो दिल्ली नहीं थी, अब वो नहीं रहेंगे, मोहम्मद तकी हो जाएँगे मुख्यमंत्री, दिल्ली नहीं रहेगी। ये भ्रम नहीं पालना चाहिए किसी को भी। जाने कितने लोग इतिहास के कूड़ेदान में चले गए, इतिहास के नेपथ्य में चले गए। आज बेंगलुरु से ये जो टोन सेट करने की कोशिश हुई लालू जी से लेके और ममता जी तक, खड़गे जी से लेके राहुल जी तक, सबने ये कहा हम देश बचाने आए हैं। अरे भाई कोई घायल ढोर है क्या कि उसको वहाँ बचाने आए, लाठी निकाल लो आ जाओ। ये जिस जिस देश में कभी चुनाव नहीं टाले गए, इंदिरा जी के समय को हटा दीजिए इमरजेंसी के, इस देश में जो कुछ विसंगति हुई, लोकतंत्र पर हमला हुआ, जमहूरियत को बंधक बनाने की कोशिश हुई, वो इंदिरा गांधी ने की। उसके बाद बावन से जब से इलेक्शन शुरू हुआ आज तक कभी इलेक्शन टाला किसी ने नहीं। इस देश में कभी ऐसा हुआ कि जो पराजित हो जाए पार्टी, उस पार्टी के मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री ने कहा हो कि तुम्हारी स्थिति हम नहीं हटेंगे कुर्सी से, क्या ए गुड्डू राइफल निकाल के ला, नहीं हटेंगे, ऐसा बोला किसी ने? नहीं। बड़े बड़े बाहुबली मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री रहे, लेकिन ऐसा किसी ने नहीं बोला। बोला गुड्डू गाड़ी निकाल, राइफल निकाल, देखें कौन माई का लाल शपथ लेगा। ऐसा नहीं हुआ ना। आसपास के देशों में जरा निगाह दौड़ा के देख लीजिए, भारत के पड़ोसियों में निगाह दौड़ा के देखिए जरा। मैं कांग्रेस के मित्रों से विशेष रूप से कहूँगा, थितराई मत करिए, पड़ोस में देखिए ना सत्ता का हस्तांतरण कैसे होता है। भारत में कभी सत्ता का हस्तांतरण चुंगी चुंगी से लेके और प्रधानमंत्री के पद तक कभी रक्त से नहाकर नहीं हुआ। क्या बिना झगड़ा झंझट के भगवंत मान तक शपथ ले लेते हैं भारत में, बताइए, हँसते बोलते नहीं ले लेते, चुटकुले सुनाते हुए। ऐसा तो था ना कि बादल साहब ने कहा कि नहीं नहीं अब भगवंत को नहीं लेने देंगे शपथ, नहीं ना।
ऐसा तो नहीं है ना। फिर लालू यादव ने भी पद तो छोड़ा ना, ऐसा तो नहीं कहा नहीं छोड़ेंगे जाओ, राबड़ी जी को बनाया लेकिन पद खुद तो छोड़ा, फिर हार गई तो राबड़ी जी भी गई। उस देश में आप बता रहे हो लोकतंत्र खत्म हो गया, उस देश में आप कह रहे हो कि हाय हाय हो गई, और वो भी दुनिया भर में इसका ढिंडोरा पीट रहे हो। ये वैसी ही थितरई है जिसमें मैं मलाई खाते हुए, रसमलाई खाते हुए ये कहूं कि भाई साहब रोटी पर भी पहरा है, रोटी तक नहीं दे रहे हमको, और इधर चापे पड़ा हूं रसगुल्ला। जब हम ये बोल रहे हैं बेंगलुरु से माइक पर, और वो सारे हमारे सारे चैनल और सब दुनिया भर के माध्यमों से प्रसारित हो रहा है, तब राहुल जी कह रहे हैं कि देश में बोलने पर पहरा लग गया। अरे भाई फिर कहां से बोलना चाहते हो? अंतरिक्ष से? तो फिर अंतरिक्ष से जाके जाओ, वहां से बोलो, वो भी सुने। ऐसे देश की बदनामी नहीं करिए। अगर देश में ही बोलने की आजादी पर पहरा होता तो सबसे पहले तो डिबेटें बंद हो जाती, नहीं बंद हो जाती ना। इमरजेंसी के दौरान किसी ने बेंगलुरु सेशन किया था क्या? क्या संभव था कि भारतीय जनता के जनसंघ और लोकदल बेंगलोर में सम्मेलन कर लेते इमरजेंसी में? नहीं ना। या अरविंद केजरीवाल होते उस वक्त, वो तो थे नहीं, होते तो वो कोई भाषण दे सकते थे, नहीं ना। वो थी इमरजेंसी, वेश बदल के घूम रहे थे लोग डर के मारे। आज तो ऐसा नहीं कि किसी को वेश बदलना पड़ रहा है, क्या बदलना पड़ रहा है? नहीं, ऐसा तो हुआ नहीं कि राहुल जी को दाढ़ी आड़ी लगा के बाबा के रूप में और वो आ, कुछ दूसरे वस्त्र पहन के आना पड़ रहा हो, ऐसा नहीं ना। फिर ये प्रचार क्यों हो रहा है कि देश में लोकतंत्र खत्म हो गया? इस देश में लोकतंत्र किसी की कृपा से नहीं आया, यह बात सबको समझ लेनी चाहिए, और ना किसी की कृपा से टिका है। हमारे रक्त में लोकतंत्र है, हमारे डीएनए में लोकतंत्र है, वो भाजपा सपा बसपा की कृपा नहीं है, इंक्लूडिंग कांग्रेस। पार्टियां आएंगी जाएंगी मित्र, भारत मन से लोकतांत्रिक है। हमने वैशाली में तब लोकतंत्र की संरचना की थी जब दुनिया भर में लोकतंत्र का ला नहीं कोई जानता था, डेमोक्रेसी का डी नहीं कोई जानता था। इसलिए ये थेतराई सब मत करो भाई कि हम देश के लिए हैं और देश को बचाने निकले हैं और देश में इतना जुल्म जुल्म हो रहा है। नहीं, हाँ, ये आप नीतियों के विरुद्ध हैं, अच्छी बात है, आप बेहतर मॉडल पेश कर सकते हैं देश के सामने, ले जाइए, जनता फैसला कर देगी। लेकिन जनता जब फैसला कर दे तो मेरा निवेदन सबसे है, उस फैसले का मान रखिए। जैसे मेरे मित्र, बहुत प्यारे मित्र हैं तकी साहब, उन्होंने कहा नहीं केवल पंजाब और दिल्ली में चुनाव ओरिजिनल हुआ, बाकी यूपी वगैरह में जहां जहां भाजपा जीती फर्जी चुनाव हुआ। अब इस तरह की टिप्पणी वजन कम करती है
वहाँ देश बचा हुआ।
पार्टी का। इस बात को कोई मानेगा? नहीं ना। बोले जहाँ हम जीतेंगे वहीं चुनाव ठीक माना जाएगा। ये नहीं, ये केजी के बच्चे ऐसी जीत तर्क दें तो समझ में आता है। जो लोग ये कहते हैं कि हम देश चलाने आए हैं, उसके लिए बिड करते हैं, जनता के सामने जाते हैं, जनता की अदालत में, उनको तो कम से कम कुछ सेंसिबल होना चाहिए। आप इंडिया बनाइए, आप nda बनाइए, कुछ बनाइए, लेकिन जनता के फैसले को उसी गरिमा से स्वीकार करिए, वो आपके पक्ष में आए तो और विपक्ष में आए तो। धन्यवाद।